hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम पुरानी बैडशीट से एक गलीचा बनाएंगे या इसको बेड रनर की तरह भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये मेरे पास एक बेडशीट है, ये देखिए, एक साइड में ऐसे इस पर टसल लगे हुए हैं, दूसरी साइड पे लगे हुए थे लेकिन दूसरी साइड से थोड़ी सी ये ख़राब हो गई थी, तो वो वाला हिस्सा दूसरी साइड वाला जो है ना मैंने यूज़ कर लिया है और वो टसल जो थे मैंने कट कर दिए हैं। ये देखिए, एक साइड पे ही है। तो हमने क्या करना है, इसको जितनी इसकी चौड़ाई है, चौड़ाई में हमने इसको फोल्ड करके कट करना है। और जो ये टसल हमारे एक साइड पे है ना, इनको एक साइड से कट करके दूसरी साइड पे लगाएंगे। तो ये देखिए, बीच में से चौड़ाई में से मैंने इसको आ, कट कर लिया है, दो पार्ट कर लिए हैं, ठीक है। तो एक साइड पे इसके देखिए टसल नहीं है ना, तो हम क्या करेंगे, दूसरा जो पीस है इसका, इसमें से हमने ये टसल निकाल लेने हैं। ये देखो, तो ये देखिए यहाँ से मैं इनको कट कर लूँगी और दूसरी साइड पे अटैच कर लूँगी। ये देखिए, हमने निकाल लिए हैं एक साइड से, इनको हम दूसरी साइड पे अटैच करेंगे। ये देखिए, ऐसे रखूँगी, ये देखिए, और ऐसे कपड़े को फोल्ड करते हुए ऊपर से मैं सिलाई लगा लूँगी। तो सिलाई मैं लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली है, ये देखो। तो ये दोनों साइड पे आ गए अब हमारे टसल। अब हमने क्या करना है, इसको फैला के रख लेना है। ये देखिए, ऐसे बेड पे मैंने इसको फैलाया है। अब जो दूसरा पीस है इसका, वो भी इसके ऊपर मैं रख दूँगी। ये देखिए, ये जो दूसरा पीस है इसको भी हमने रख लेना है। अंदर वाली साइड जो है इसकी उल्टी साइड है, नीचे वाली साइड सीधी है ना, तो ऊपर से भी मैंने सीधा करके रखा है कपड़े को। सीधा करके रख के और चारों साइड से हमने इसको स्टिच कर लेना है। दोनों पीस जो है ना, उनको आपस में हमने जोड़ लेना है। ये देखिए, यहाँ से और यहाँ से चारों साइड पे मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। ये देखिए, दो पीस है ना ये, तो अब इनको मैं चारों साइड से स्टिच कर लूँगी। ये देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ चारों साइड से हमने इस पर बस ऐसे ही रख के सिलाई लगा देनी है। आप चाहो तो पहले बीच में पिन पिंस भी लगा सकते हो ताकि ये कपड़ा हिले नहीं, लेकिन काफ़ी मोटा कपड़ा है ना, तो हिलेगा नहीं। लेकिन मैंने फिर भी इसमें थोड़ी सी ना बीच में पाँच छः मैंने पिंस लगा ली हैं ताकि बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आ जाए कपड़ा हमारा। तो ये मैंने चारों साइड पे से इसके जो है सिलाई लगा ली है।
तो ये बनाने में बहुत ही आसान है, अगर आपके घर में भी ऐसी कोई बैडशीट पड़ी है। तो ये बैडशीट जो है मेरी काफ़ी पुरानी है, बहुत ही पुरानी है ये। तो एक साइड से ना एक ख़राब हो गई थी, एक ख़राब क्या हुई थी, इसमें प्रेस लग गई थी। तो वो वाला हिस्सा एक साइड से मैंने वैसे भी थोड़ा सा यूज़ कर लिया है और ये काफ़ी टाइम की पड़ी थी तो मैंने सोचा कि आज इसका मैं ये बना लेती हूँ। एज ए दरी भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, फ्लोर पे भी आप इसको बिछा सकते हो और बेड पे भी आप स्प्रेड कर सकते हो, जैसे बेड रनर की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए साइड से मैंने इसको स्टिच कर लिया है पूरा। अब बीच बीच में ना हमने ये देखिए जैसे ये डिज़ाइन बना है ना, इसी हिसाब से एक दो तीन मैं सिलाइयाँ सीधी सीधी लगा लगा लेती हूँ, ताकि ये कपड़ा, दोनों कपड़े जो है ना आपस में अटैच हो जाएं अच्छे से और ये कपड़ा फूला फूला ना रहे। तो ऐसे ही तीन चार सिलाइयाँ क्विल्टिंग कर लूँगी मैं, जैसे तीन चार सिलाइयाँ लगा के। ये देखो ऐसे तीन चार सिलाइयाँ जितनी भी इसमें लगेंगी ना उतनी मैं इसमें सिलाइयाँ लगा लूँगी। तो ये बेडशीट जो है देखो देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रही है, लेकिन ये बहुत ही काफ़ी साल पुरानी है ये बेडशीट। तो ये देखिए ऐसे जो सिलाइयाँ हैं ना मैंने लगा ली हैं। ये देखिए सिलाइयाँ हमने लगा ली हैं। अब कपड़े की पट्टी लूँगी मैं एक, तो ब्लू कलर का मेरे पास कपड़ा था तो ब्लू कलर की पट्टी मैं लगा दूँगी इसके ऊपर। ये देखिए चारों साइड पे लगाऊंगी, इसके साथ इसका लुक और भी अच्छा आएगा। तो ये देखिए ऐसे रखते हुए पट्टी को मैं अटैच करके और दूसरी साइड को फोल्ड कर लूँगी। तो दोनों साइड से आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये देखिए यहाँ से हल्का सा हमने फोल्ड करते हुए और ऐसे ही ये देखिए सारी पट्टी को लगा लेना है और दूसरी साइड को हम ये कपड़े को टर्न कर देंगे। ये देखिए ऐसे करूँगी ना और ऐसे देखो ऊपर से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लूँगी, तो दोनों साइड पे ये पट्टी आ जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स पट्टी मैंने लगा ली है, इस साइड पे भी मैंने लगा ली है, तो चारों साइड पे मैंने इसको पट्टी को जो है लगा लिया है। ये देखिए दूसरी साइड पे थोड़ी बारीक आई है और इस साइड पे थोड़ी सी चौड़ी। तो ये देखिए हमारा दरी जो है गलीचा आप मान लीजिए बन के हमारा रेडी हो गया। तो मार्केट में काफ़ी महंगे मिलने वाले ऐसे जो कारपेट होते हैं ना, अगर आपके पास ऐसी कोई पुरानी बेडशीट पड़ी हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने बेड पे बिछा के भी आपको दिखा दिया। अब जैसी आपकी कोई मैचिंग बेडशीट हो ना उसके साथ आप बिछा सकते हो इसको। अभी मैंने तो दूसरी बेडशीट डाली है ना, और बेड के साथ भी आप इसको बिछा सकते हो बेड के नीचे फर्श पे।
बेड के साथ साथ में, तब भी ये देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। और अपने ड्राइंग रूम में भी आप इसको बिछा सकते हो नीचे फ़र्श पे। और कहीं पे आप धूप में बैठ रहे हो अगर बालकनी वगैरह में, वहाँ पे भी आप इसको बिछा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो ये देखिए कितना प्यारा हमारा ये कारपेट जो है बन के रेडी हो गया। और वो भी एक पुरानी बेडशीट से जो कि हमने ऐसे ही रखी हुई थी। तो देखो उसका अच्छे से हमने रीयूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.